नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है TARUN YADAV और स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे YouTube channel IQ mentor में। आप जानते हैं UPSSSC-PET का मास्टर बैच चल रहा है, जिसके अंतर्गत आज के सेशन में हम लोग प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के बारे में पढ़ने वाले हैं। और प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के अंतर्गत हम लोग 1857 का विद्रोह पढ़ेंगे, ब्रिटिश राज का सामाजिक एवं आर्थिक प्रभाव पढ़ेंगे, साथ ही साथ भू राजस्व व्यवस्था के बारे में भी पढ़ेंगे। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल में पहली बार आ रहे हैं तो हम आपको बता दें कि हम UPSSSC-PET का 30 दिनों का मास्टर बैच लेकर के चल रहे हैं, जिसके अंतर्गत आज आठवां दिन है। और दोस्तों डेली ये सेशन हुआ करता है, डेली दो क्लासेस ली जाती है, एक दोपहर को 2 बजे क्लासेस चलती है, दूसरी शाम को 8 बजे ये क्लास हुआ करती है। अगर आप सीरियस होकर के UPSSSC-PET की तैयारी करना चाहते हैं, UPSSSC-PET की परीक्षा में एक अच्छा अंक स्कोर करना चाहते हैं, तो आप हमारे 30 दिनों के सेशन के साथ जुड़ जाइए। डेली के दोनों क्लासेस को कम से कम 2 से 3 बार आप देख लीजिए, सारी चीज़ों को एक बार रट लीजिए या स्क्रीनशॉट ले लीजिए, 2 से 3 बार पढ़, पढ़ लेंगे, इतना भी आप लोगों के लिए सफिशिएंट हो जाएगा। इतना करने के बाद आप UPSSSC-PET की परीक्षा में 100 में से 90 के ऊपर मार्क्स बड़े ही आराम से स्कोर करके ले आएंगे, क्योंकि ये जो पूरा इंटायर सिलेबस हमने डिजाइन किया है ये पूरा का पूरा UPSSSC-PET के लेटेस्ट सिलेबस पे बेस्ड होगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। बट शुरुआत करने से पहले कहना चाहूंगा कि वीडियो को एंड तक देखना, वीडियो पसंद आती है तो लाइक करना, साथ ही साथ वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूले। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाइएगा ताकि हमारे हर वीडियो के लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले आप लोगों को मिले। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के हमारे सेशन की। तो शुरुआत करेंगे प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के अंतर्गत 1857 के विद्रोह से। दोस्तों अठारह सौ सत्तावन, अ, 1897 का विद्रोह जो भारत का ऐसा विद्रोह था जो ना सिर्फ उत्तर भारत में बल्कि पूरे देश के अलग-अलग भागों में अलग-अलग वर्गों की सहभागिता से यह विद्रोह प्रारंभ हुआ था। अब आप लोगों के मन में यह सवाल आ रहा होगा कि 1857 का विद्रोह हुआ किस लिए था। तो 1857 का विद्रोह होने के पीछे दोस्तों कई सारे फैक्टर्स थे, कई सारे कारण थे और सभी कारणों को हम लोग वन बाय वन करके डिटेल वाइज जानेंगे, ठीक है ना। मजा आने वाला है, बस बने रहिएगा वीडियो के साथ, देखिएगा। शुरू करते हैं। तो पहला कारण अगर हम लोग जाने तो पहले कारणों में हम लोग राजनीतिक कारण को रख सकते हैं। राजनीतिक कारणों में क्या है कि साम्राज्य विस्तार की आकांक्षा ने अंग्रेजों को देशी भारतीय रियासतों के विलय को बढ़ावा दिया। और दोस्तों लॉर्ड डलहौजी ने आक्रामकता को अपनाते हुए व्यापक सिद्धांत या हड़प नीति के द्वारा सतारा, जैतपुर, बधार, झांसी व नागपुर में विलय की घोषणा कर दी। और इसी के दौरान लॉर्ड डलहौजी ने गोद लेने की प्रथा को भी समाप्त कर दिया। और इसी प्रकार हड़प नीति के तहत नवाब वाजिद अली शाह पर कुशासन का आरोप लगाकर 1856 ईस्वी में अवध के विलय की घोषणा भी कर दी। अब दूसरा कारण अगर हम जाने तो दूसरा कारण है सामाजिक धार्मिक कारण। सामाजिक धार्मिक कारण के अंतर्गत दोस्तों हम लोग अगर जाने तो 1813 के अधिनियम से भारत में ईसाई धर्म प्रचारकों का प्रवेश धर्मांतरण को बढ़ावा देने लगा। तो 1850 का धार्मिक अयोग्यता अधिनियम लाया गया, जिसके तहत यदि कोई हिंदू धर्म परिवर्तन कर लेता है तो उसका पैतृक संपत्ति में उसका अधिकार बना रहेगा।
मतलब कि अगर कोई हिंदू धर्म से ईसाई धर्म बन गया तो उसकी जो पिताजी की जो प्रॉपर्टी है उस पर उसका अधिकार बना रहेगा। इसके अलावा अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा पर निषेध कर दिया गया, सती प्रथा को बंद कर दिया गया और अठारह सौ छप्पन में विधवा पुनर्विवाह अधिनियम ईश्वर चंद्र विद्यासागर के प्रयासों से किया गया, जिसके कारण भी भारतीय असंतुष्ट होने लगे। हालांकि ये सती प्रथा और विधवा पुनर्विवाह एक बेहतरीन चीज़ थी समाज के लिए, लेकिन फिर भी इसके अलावा भारतीय असंतुष्ट होने लगे थे, तो ये भी एक कारणों में आ गया, ठीक है ना। और तीसरा कारण अगर हम लोग जाने तो आर्थिक और प्रशासनिक कारण था। आर्थिक और प्रशासनिक कारण के अंतर्गत अंग्रेजी शासन के हितों की पूर्ति के क्रम में अंग्रेजों ने परंपरागत भारतीय अर्थव्यवस्था को तहस नहस कर दिया। दोस्तों, जो कि विशेष प्रकार से गांव और किसान के जो लोग थे वो अत्यधिक प्रभावित हुए और अंग्रेजों ने दोस्तों रूल लॉ यानी विधि का शासन की स्थापना की, ठीक है ना। और इस स्थापना के क्रम में पुराने भारतीय मान्यताओं को नष्ट करके उनके अंदर असंतोष को बढ़ावा दिया। और अगर हम लोग चौथा कारण जाने तो चौथा कारण है सैनिक कारण। दोस्तों, सेना में नस्लीयता का प्रभावी होना योग्यता के बावजूद भी भारतीय अधिकतम सूबेदार का ही पद पा सकता था और ब्रिटिश सैनिकों की तुलना में भारतीय सैनिकों का वेतन भी कम मिलता था। और दोस्तों, सैनिकों के सांस्कृतिक धार्मिक प्रतीकों के प्रयोग पर भी अंग्रेजों ने पाबंदी लगा रखी थी। इसके अलावा अठारह सौ छप्पन ईस्वी में लॉर्ड कैनिंग के द्वारा सामान्य सेना भर्ती अधिनियम लाया गया, जिसके तहत भारतीय सैनिकों को किसी भी क्षेत्र में युद्ध लड़ने के लिए भेजा जा सकता था, जबकि भारतीय सामाजिक धार्मिक मान्यताओं में निषेध क्षेत्र में जाने की इजाजत नहीं थी। और इसके अलावा दोस्तों, उस समय का अगर हम लोग तत्कालीन कारण जानें तो तत्कालीन कारण के अंतर्गत ब्राउन बेस राइफल के स्थान पर अंग्रेजों ने एनफील्ड राइफल का प्रयोग किया, जिसमें गाय और सुअर की चर्बी युक्त कारतूस का प्रयोग करने की चर्चाएं सैनिकों को क्रोधित कर दिया। लेकिन कारतूस में दोस्तों गाय और सुअर दोनों की चर्बी लगी रहती थी, इसलिए हिंदू और मुस्लिम दोनों ही वर्ग भड़क उठे और इसी के कारणवश अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह की शुरुआत हो गई। अब दोस्तों, ये जो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह होता है, इस विद्रोह को लेकर के बहुत सारे कथन हमारे सामने आया करते हैं, जिनमें से शीले और लॉरेंस ये कहते हैं कि ये स्वार्थी सैनिकों का विद्रोह था। वहीं आउट्रम और टेलर ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को बोला कि यह हिंदू मुस्लिम षड्यंत्र था। और टी आर होम्स ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को कहा कि यह सभ्यता व बर्बरता के बीच का संघर्ष था। और डिजराइली ने कहा कि यह राष्ट्रीय विद्रोह था। वहीं वीवी सावरकर थे, वो कहते हैं कि यह भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम था। इसके बाद 19 मार्च अठारह सौ सत्तावन को बैरकपुर छावनी में मंगल पांडे ने विद्रोह की शुरुआत कर दी और ये अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में प्रथम शहीद बने। कौन? मंगल पांडे।
दोस्तों, इसके बाद मेरठ में कारतूस के प्रयोग पर सैनिकों ने बगावत की और जब सैनिकों ने बगावत की तो सैनिकों को सजा सुनाई गई और जब उन्हें सजा सुनाई गई तो 9 मई को यह विद्रोह आरंभ हो गया। और दोस्तों विद्रोह, ये जो विद्रोह था अठारह सौ सत्तावन का, ये विभिन्न क्षेत्रों में विभिन्न तरीके से प्रसारित हुआ और अवध में ये जन सामान्य का विद्रोह बन गया। वहीं इलाहाबाद में इस विद्रोह का नेतृत्व आम जनता के प्रतिनिधि मौलवी लियाकत अली ने किया। तो वहीं पे नर्मदा नदी के नीचे ये विद्रोह लगभग ना के बराबर रहा। और दोस्तों मौलवी अहमदुल्ला ने फैजाबाद में, फैजाबाद को अपना कार्यक्षेत्र बनाया और अंग्रेजों के विरुद्ध मौलवी अहमदुल्ला ने जिहाद घोषित किया। और दोस्तों इस बात से अंग्रेज इतने भयभीत हो गए कि अंग्रेजों ने मौलवी अहमदुल्ला पर पचास हजार रुपए का इनाम भी घोषित कर दिया। इसके बाद दोस्तों कानपुर में विद्रोह के दौरान रानी सती चौरा की घटना का उल्लेख आता है, जिसमें कहा गया है कि विद्रोहियों ने महिलाओं व बच्चे समेत तीन सौ लोगों को मार डाला। वहीं इस विद्रोह के दौरान राजाओं और नवाबों ने अंग्रेजों का साथ दिया, इसलिए गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग ने इन्हें तरंग अवरोधक कहा। किसको? राजाओं और नवाबों को लॉर्ड कैनिंग ने तरंग अवरोधक कहा। वहीं पे बड़े जमींदार भी दोस्तों अंग्रेजों के साथ थे और जो पढ़ा लिखा नवोदित मध्यम वर्ग था वो तटस्थ बना रहा, क्योंकि अंग्रेजों के प्रगतिशील सुधारों का रूढ़िवादी समाज द्वारा विरोध इन्हें अनुचित लग रहा था। अब अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति थी इसके असफल होने के कारण क्या थे? तो इसके पीछे बहुत सारे कारण थे। पहला कारण अगर हम जाने तो पहला कारण ये था कि इसकी कोई निश्चित तिथि नहीं थी, ना कोई निश्चित संगठन था, ना ही कोई नेतृत्व करने वाला था, ही नहीं कोई विशेष विशेष विचारधारा थी, यानी कि विचारधारा का भी अभाव था। और इसके अलावा राजनीतिक एकता में भी कमी थी और साथ ही साथ सामाजिक एकता में भी कमी थी। जबकि हिंदू और मुस्लिम दोनों वर्गों ने यह विद्रोह साथ में शुरू किया था, ठीक है ना, दोनों ने ही, हिंदू और मुस्लिम दोनों वर्गों ने ही इस विद्रोह को एक साथ शुरू किया था, एक साथ भाग लिया था। लेकिन फिर भी दोस्तों ये जो सामाजिक एकता थी इसकी कमी थी कहीं ना कहीं, राजनीतिक एकता थी इसकी कमी कहीं ना कहीं थी, जिसकी वजह से अठारह सौ सत्तावन की ये क्रांति फ्लॉप होती है, फेल हो जाती है। और इसके अलावा आधुनिक अस्त्र शस्त्र का भी अभाव था, इसके अलावा रणनीति का भी पिछड़ापन था और सबसे खास बात यह थी कि द्वितीय पंक्ति के नेतृत्वकर्ताओं का भी अभाव था। अच्छा, अठारह सौ सत्तावन की अगर क्रांति के अगर हम लोग केंद्रों की बात करें तो कौन से केंद्र पे कौन से नेता नेतृत्व कर रहे थे और उस विद्रोह को किसने समाप्त किया, इसके बारे में भी थोड़ा सा जान लेते हैं, क्योंकि एग्जाम में एक से दो नंबर के क्वेश्चन इसमें से ही बना करते हैं। तो पहला तो दिल्ली से पूछ लेता है, तो दिल्ली में दोस्तों अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व बहादुर शाह ने किया था और इस विद्रोह को समाप्त करने वाले कौन थे? निकलसन और हडसन थे।
वहीं दोस्तों लखनऊ में इस क्रांति का नेतृत्व बेगम हजरत महल ने किया और इसको शांत कौन करवाया, इस विद्रोह को समाप्त कौन किया, तो कॉलिन कैंपबेल ने किया, कॉलिन कैंपबेल ने किया है। और कानपुर में दोस्तों नाना साहब ने इसका नेतृत्व किया इस विद्रोह का, और इसको शांत कराने वाले कौन थे, तो कॉलिन कैंपबेल ये भी थे। वहीं झांसी में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का विद्रोह रानी लक्ष्मीबाई ने किया और इस क्रांति को शांत कराने का, समाप्त करने का जो श्रेय था वो जनरल ह्यूरोज को गया। और फैजाबाद में दोस्तों मौलवी अहमदुल्ला ने इस क्रांति की क्या किया, नेतृत्व किया, ठीक है ना। और इसको किसने शांत कराया, जनरल रेनार्ड ने शांत कराया। और इलाहाबाद में इस क्रांति का नेतृत्व मौलवी लियाकत अली ने किया और इसको शांत किसने करवाया, खत्म किसने करवाया इस, इस विद्रोह को, तो विसेंट आयर ने करवाया। वहीं जगदीशपुर में कुंवर सिंह ने इस क्रांति का नेतृत्व किया और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में जगदीशपुर में जो क्रांति हो रही थी उसको शांत किसने करवाया, तो तलियम टेलर ने करवाया। वहीं असम में दोस्तों मनीराम दत्त ने इस क्रांति का नेतृत्व किया। अब दोस्तों ये जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होती है तो इस क्रांति के बाद जो परिणाम निकल करके सामने आते हैं वो परिणाम को भी हम लोग नकार नहीं सकते हैं, क्योंकि उसमें से क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम में, और अगर क्वेश्चन नहीं भी बनते हैं तो ये इतनी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ये आपको ज़रूर जानना चाहिए। तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के परिणामों में दोस्तों ब्रिटिश क्राउन ने कंपनी से भारत पर शासन करने के सभी अधिकार को वापस ले लिया और एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को इलाहाबाद में आयोजित दरबार में लॉर्ड कैनिंग ने महारानी की उद्घोषणा को पढ़ा। और साथ ही साथ दोस्तों गवर्नर जनरल के वायसराय की उपाधि प्रदान की गई। किसको? गवर्नर जनरल को वायसराय की उपाधि प्रदान की गई। और इसके अलावा सैनिकों की भर्ती के लिए रॉयल गठित किया गया। और इसके अलावा दोस्तों सत्रह सौ चौरासी के पिट्स इंडिया एक्ट ने भारत पर चल रहा दोहरा नियंत्रण को भी समाप्त कर दिया। और दोस्तों भारत राज सचिव के पद पर गठन हो गया। इसके अलावा दोस्तों अंग्रेजी सैनिकों का अनुपात भी बढ़ा दिया गया सेना में। अनुपात किस तरीके से बढ़ाया गया? अनुपात एक रेशियो पांच का रखा गया। किसका? एक वन इस टू फाइव का अनुपात रखा गया और वन इस टू थ्री का रेशियो रखा गया। मतलब कि अगर एक सैनिक भारत का होगा तो पांच सैनिक किसका होगा? अंग्रेजों का होगा। अगर एक सैनिक भारत का होगा तो तीन सैनिक क्या होंगे? अंग्रेजों को होंगे। मतलब इस क्रांति के बाद क्या किया गया कि अंग्रेजों ने सेना में अपने सैनिकों की संख्या भी बढ़ा दी, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों अंग्रेजों ने फूट डालो और राज करो सैनिक एकता खंडित करने के लिए कुछ जातियों को मार्शल कौम घोषित किया। वहीं उन्हें जाति, क्षेत्र, नस्ल के आधार पर तमाम अलग-अलग रेजिमेंटों में बांट दिया, जिसके कारण क्या हुआ, सैनिकों में भी क्या हो गया, विभाग बढ़ गया, वर्ग बहुत सारे बढ़ गए, ताकि इनकी जो एकता है, इनकी जो अखंडता है, इसको भंग कर सके, ठीक है ना। मतलब अंग्रेजों ने यहाँ पे फूट डालो राज करो की नीति को अपनाया। अच्छा, इस अठारह सौ सत्तावन की जब क्रांति होती है तो इस क्रांति के बाद बहुत सारी पुस्तकें भी लिखी जाती हैं।
ठीक है ना। और इस पुस्तक को लिखने वाले तमाम लेखक भी थे, ठीक है ना। तो ये एग्जाम में आप लोगों से कई बार पूछा जा चुका है, खासकर आपके वीडियो के परीक्षा में, ठीक है ना, लेखपाल की परीक्षा में कई बार पूछा गया है, ठीक है ना, कि कौन सी पुस्तक को किसने लिखा है। तो वहीं दोस्तों, तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद जो वी डी सावरकर थे, वी डी सावरकर ने दोस्तों एक पुस्तक लिखी और पुस्तक का टाइटल उन्होंने दिया first war of Indian independence. और अशोक मेहता ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद जो पुस्तक लिखी उसको टाइटल दिया द ग्रेट रिविलियन। वहीं आरसी मजूमदार ने इस पुस्तक को लिखा और इसको टाइटल क्या दिया, Sepoy Mutiny and the revolt of 1857। क्या? Sepoy Mutiny and the revolt of 1857। वहीं पे दोस्तों 1857 नाम की जो पुस्तक थी इसको किसने लिखा, तो एस एस सेन ने लिखा। और the college of Indian Mutiny इसको किसने लिखा, तो सर सैयद अहमद खान ने इस पुस्तक को लिखा अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद, ठीक है ना। अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक को जानेंगे कि ब्रिटिश राज का सामाजिक आर्थिक प्रभाव क्या पड़ा। ब्रिटिश राज का सामाजिक आर्थिक प्रभाव क्या था भारत पर। दोस्तों ब्रिटिश शासन से पहले भारतीय अर्थव्यवस्था अपनी संपन्नता के लिए विश्वविख्यात थी, जिसका सबसे बड़ा आधार गांवों की आत्मनिर्भरता थी। लेकिन जहां उत्पादन क्या हुआ कि जहां पे उत्पादन प्रतिद्वंद्विता के आधार पर नहीं बल्कि आपसी सहचर्या के आधार पर होता था। मतलब ये कि वस्तु विनिमय प्रणाली या फिर जजमानी व्यवस्था के आधार पर उत्पादन हुआ करता था। लेकिन ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा कि प्लासी और बक्सर के युद्ध के बाद अंग्रेजों ने बंगाल की समृद्धि पर अपना पूरा अधिकार जमा लिया और परिणाम स्वरूप भारतीय अर्थव्यवस्था अधिशेष और आत्मनिर्भरता की अर्थव्यवस्था से औपनिवेशिक अर्थव्यवस्था में परिवर्तित हो गई। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और भारतीय अर्थव्यवस्था को ब्रिटिश औपनिवेशिक अर्थव्यवस्था में परिवर्तित करने के पीछे ब्रिटिश सरकार का मुख्य उद्देश्य था अपने उद्योगों के लिए कच्चा माल सस्ते में प्राप्त करना और अपने उत्पादों को भारतीय बाजार में ऊंची कीमतों पर बेचना। अब दोस्तों जब ये अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद उपनिवेशवाद का उदय हुआ करता है तो इस उपनिवेशवाद को हम लोगों ने तीन चरणों में देखा। तीन चरणों में कौन-कौन से? पहला चरण आया आपका वाणिज्यिक चरण, दूसरा आया औद्योगिक मुक्त बाजार, तीसरा आया वित्तीय पूंजीवाद। ये जो वाणिज्यिक चरण था दोस्तों इसका ये सत्रह सौ सत्तावन से अठारह सौ तेरह के बीच में आया। वहीं औद्योगिक मुक्त बाजार दोस्तों अठारह सौ तेरह से अठारह सौ अट्ठावन के बीच में था और वित्तीय पूंजीवाद दोस्तों ये अठारह सौ साठ के बाद आया था। दोस्तों सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी से अठारह सौ तेरह तक का जो दौर था वो बलपूर्वक लूट व बाजारों पर एकाधिकार का दौर कहलाया। मतलब ये कि ताकत के बल पर बंगाल के संसाधनों को लूटकर उन्हें ब्रिटेन भेजा जाने लगा।
और 1813 से अठारह सौ सत्तावन ईस्वी का दूसरा और मुक्त व्यापार का दौर कहलाया, जिसे अपनाने के मुख्यतः दो कारण बने। वो दो कारण कौन से थे? पहला कारण था कि ब्रिटेन में औद्योगिक क्रांति की सफलता से वहां का नया संपन्न वर्ग तैयार हुआ, जिसने ब्रिटिश संसद पर दबाव डाला कि भारत का बाजार सभी के लिए खोला जाए। और दूसरा कारण यह आया कि एडम स्मिथ द्वारा प्रचारित अहस्तक्षेप का सिद्धांत का लोकप्रिय हो जाना। वहीं अंग्रेजों ने भारतीय उद्योगों का गला घोट दिया, विशेषकर हथकरघा उद्योग का नगरीय उद्योगों का पतन तो तुरंत ही हो गया, क्योंकि दोस्तों राजाओं के घर के बाद इन विलासी वस्तुओं की मांग में कमी आ गई, क्योंकि ये महंगे होते थे। वहीं अंग्रेजों ने मुक्त व्यापार के बहाने आयात निर्यात की दरों को इस तरह निर्धारित किया कि ब्रिटिश की जो सामान थे वो सस्ती हो सस्ती हो जाए और भारतीय सामग्री महंगी हो जाए, जिससे भारतीय सामग्री की मांग में कमी आए और अंग्रेजों ने ब्रिटिश सामग्री को भारत के कोने-कोने में पहुंचा भी दिया। वहीं 1860 के बाद वित्तीय पूंजीवाद का दौर, जिसमें प्रथम दो चरण से प्राप्त धन को भारत में ही निवेश करके अधिक पूंजी कमाने का उद्देश्य रखा गया। और दोस्तों भारत की लूट और इंग्लैंड में पूंजी संचय का ही प्रत्यक्ष परिणाम था कि इंग्लैंड औद्योगिक क्रांति के दौर से गुजर चुका था उस समय। अब बात करें अगर भू राजस्व व्यवस्था की, तो भू राजस्व व्यवस्था के अंतर्गत दोस्तों क्लाइव के दौरान भू राजस्व का वार्षिक बंदोबस्त हुआ करता था। किसका? क्लाइव के दौरान भू राजस्व का वार्षिक बंदोबस्त हुआ करता था। और फार्मिंग सिस्टम का भूमि को लगान वसूली हेतु ठेके पर दिए जाने की प्रथा का कालांतर में बंगाल पे बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है, जिसके कारण किसानों का शोषण बढ़ा और किसान भुखमरी तक आ पहुंचे। वहीं गवर्नर जनरल कॉर्नवालिस के समय एक 10 साला बंदोबस्त लागू किया गया, जिसे सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में स्थायी बंदोबस्त में परिवर्तित कर दिया गया। ठीक है, उसके बाद आता है हमारा जमींदारी या स्थायी बंदोबस्त। जमींदारी या स्थायी बंदोबस्त। दोस्तों इस बंदोबस्त में ब्रिटिश भारत के क्षेत्रफल का लगभग 19% हिस्सा शामिल था। और दोस्तों ये व्यवस्था बंगाल, बिहार, उड़ीसा तथा उत्तर प्रदेश के वाराणसी और उत्तरी कर्नाटक के क्षेत्रों में लागू किया गया। और इसमें भू राजस्व का 10/11 भाग सरकार का तथा शेष 1/11 भाग जमींदारों का होता था। और इस व्यवस्था में राजस्व नगद रूप में किए जाने पर जोर दिया गया, जिससे उन क्षेत्रों में नकदी फसलों की खेती को भी बढ़ावा मिला। वहीं रमेश चंद्र दत्त और राजा राम मोहन रॉय ने स्थायी बंदोबस्त का समर्थन किया और इसे अन्य क्षेत्रों में भी लागू करने की बात कही। लेकिन इस व्यवस्था से अंग्रेजों ने भारत में एक सामाजिक मित्र प्राप्त कर लिया। ठीक है ना, इस व्यवस्था से अंग्रेजों ने भारत में एक सामाजिक मित्र प्राप्त कर लिया और इसीलिए अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में बड़े जमींदार अंग्रेजों के साथ खड़े दिखाई दिए। वहीं स्थायी बंदोबस्त के द्वारा जमींदारों की स्थिति और मजबूत हो गई, क्योंकि उन्हें भूमि का पूर्ण स्वामी मान लिया गया। इसके कारण भूमि पर जनसंख्या का दबाव इतना बढ़ गया था कि लोगों के सामने खेती के अलावा कोई दूसरा विकल्प रह ही नहीं गया था। फिर आया हमारी रैयतवाड़ी व्यवस्था। रैयतवाड़ी व्यवस्था में क्या था कि इस व्यवस्था के तहत किसानों को भूस्वामी मानकर उन्हीं के साथ राजस्व वसूली का दायित्व भी तय किया गया, इसलिए ये रैयत, ये व्यवस्था रैयतवाड़ी कहलाई। लेकिन वास्तविकता ये थी दोस्तों कि वास्तविक स्वामित्व तो अंग्रेज के पास ही था, क्योंकि लगान देने की स्थिति में उनकी जमीनें नीलाम कर दी जाती थी। और सत्रह सौ बानवे ईस्वी में कर्नल रोड ने मद्रास के बाराह महल क्षेत्र में इसे पहली बार अपनाया, लेकिन इसको व्यवस्थित रूप से अठारह सौ बीस ईस्वी में थॉमस मुनरो ने किया। ठीक है ना, इसको व्यवस्थित रूप अठारह सौ बीस ईस्वी में थॉमस मुनरो ने दिया। और दोस्तों ये व्यवस्था ब्रिटिश भारत के इक्यावन इक्यावन परसेंट क्षेत्र पर लागू हुई, जिसमें बंबई था, मद्रास था, पूर्वोत्तर भारत के कुछ हिस्से भी शामिल थे। और दोस्तों इस व्यवस्था में कलेक्टर की भूमिका को महत्वपूर्ण बनाया गया, किंतु समय की कमी और राजस्व व्यवस्था के ज्ञान के अभाव में किसानों का जमकर शोषण किया गया। अब आता है हमारा नेक्स्ट महालवाड़ी व्यवस्था। महालवाड़ी व्यवस्था के अंतर्गत गांवों के समूह के आधार पर, किसको, गांवों को समूह के आधार पर राजस्व प्रक्रिया को स्थापित किया गया और यह भूमि का या भूमि पर सामुदायिक स्वामित्व को स्वीकारती है। उसके बाद अठारह सौ बाईस ईस्वी में हॉल्ट मैकेंजी ने इसे व्यवस्थित रूप दिया, किसको, महालवाड़ी व्यवस्था को, और यह ब्रिटिश भारत में तीस प्रतिशत क्षेत्र पर लागू की गई। वहीं इसमें अवध, आगरा संयुक्त प्रांत, पंजाब राजपुताना व पश्चिमोत्तर क्षेत्र शामिल था। और इस व्यवस्था में राजस्व दर आरंभ में अस्सी परसेंट तक पहुंच गया, जिसे लॉर्ड विलियम बेंटिक ने छाछठ परसेंट और बाद में लॉर्ड डलहौजी ने पचास परसेंट कर दिया। दोस्तों बेंटिक के कार्यकाल में मार्टिन बर्ड के द्वारा पहली बार मानचित्र व रजिस्टर का प्रयोग किया गया और बर्ड को उत्तर प्रदेश की राजस्व व्यवस्था का जनक भी कहा गया। यह इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको नोट कर लीजिएगा कि बर्ड को उत्तर भारत की राजस्व व्यवस्था का जनक कहा गया। उसके बाद आया हमारा रेलवे का विकास, जो कि अंग्रेजों के द्वारा किया गया। दोस्तों भारत में अंग्रेजों के द्वारा रेलवे की स्थापना उनकी अनुपम देन, देन मानी जाती है। और दोस्तों अंग्रेजों ने लाभ को आधार बनाते हुए इसमें निजी व सार्वजनिक दोनों निवेशों को आमंत्रित किया और प्रारंभ में घाटे के बावजूद निवेशकों को पचास परसेंट की गारंटी युक्त ब्याज भी दिया गया। और भारत में रेलवे स्थापना का लक्ष्य दूरस्थ गांवों को बाजार से जोड़ना था, जिसमें कच्चा माल आसानी से प्राप्त हो सके।
और इसके साथ ही विद्रोह के समय सेना को तेजी से प्रसारित करने के लिए भी रेलवे का विकास किया गया। और दोस्तों भारत में पहली ट्रेन अठारह सौ तिरपन ईस्वी में डलहौजी के समय में मुंबई से थाने के बीच चलाई गई थी। और ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको डबल या ट्रिपल स्टार बना लीजिएगा। इसके अलावा दोस्तों सर्वाधिक लाइनों का विकास लॉर्ड कर्जन के समय हुआ और बाद में 1925 ईस्वी में एक वर्ष कमेटी की अनुशंसा पर रेल बजट को आम बजट से अलग कर दिया गया। फिर आता है हमारा धन की निकासी। दोस्तों धन की निकासी के अंतर्गत भारतीय धन बहिर्गमन की ओर लोगों का ध्यान आकर्षित करने के लिए इस दिशा में पहला प्रयास दादा भाई नौरोजी ने किया और बाद में अपने प्रसिद्ध लेख poverty and un British rule in India में इसे व्यवस्थित रूप दिया और अठारह सौ छियानवे के कांग्रेस अधिवेशन में धन निकासी सिद्धांत को स्वीकारा गया। और बाद में दादा भाई नौरोजी ने कुछ अन्य लेखों जैसे the want the wants and means of India और on the commerce of India द्वारा धन के निष्कासन सिद्धांत की व्यवस्था भी की। और दोस्तों धन के निष्कासन के बारे में एक अन्य राष्ट्रवादी नेता महादेव गोविंद रानाडे ने अठारह सौ बहत्तर में पुणे में एक व्याख्यान के दौरान भारतीय पूंजी और संसाधनों के बहिर्गमन की आलोचना करते हुए कहा कि राष्ट्रीय पूंजी का एक तिहाई हिस्सा तो किसी न किसी रूप में ब्रिटिश शासन द्वारा भारत से बाहर ले जाया जाता है। और दादा भाई नौरोजी ने धन के निष्कासन को अनिष्टों का अनिष्ट की संज्ञा भी दी। और इसके अलावा दोस्तों प्रसिद्ध अर्थशास्त्री तथा राष्ट्रवादी नेता रमेश चंद्र दत्त ने अपनी पुस्तक इकोनॉमिक हिस्ट्री ऑफ इंडिया के द, में धन के निष्कासन का उल्लेख किया है। इसके अनुसार दोस्तों भारत के सकल राजस्व का लगभग आधा हिस्सा प्रतिवर्ष बाहर जाता है। और दोस्तों रमेश चंद्र दत्त की पुस्तक इकोनॉमिक्स हिस्ट्री ऑफ इंडिया को भारत के आर्थिक इतिहास पर पहली बार प्रसिद्ध पुस्तक भी माना जाता है। और 1901 में इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में बजट पर भाषण करते हुए गोपाल कृष्ण गोखले ने धन के निष्कासन सिद्धांत को प्रस्तुत भी किया। और दादा भाई नौरोजी के आकलन के अनुसार सत्रह सौ सत्तावन के सत्रह सत्रह सौ सत्तावन से सत्रह सौ छप्पन के बीच 40 लाख पौंड की निकासी और अठारह सौ छाछठ से और अठारह सौ छाछठ तक डेढ़ सौ करोड़ पौंड की निकासी की गई। और नौरोजी ने पहली बार आधुनिक भारत प्रति व्यक्ति आय का आकलन करते हुए बताया कि भारतीयों की प्रति व्यक्ति आय मात्र बीस रुपए ही रह गई है। अब उसके बाद पड़ता है हमारा अकाल। तो दोस्तों अंग्रेजों के शोषणकारी नीतियों के कारण भारत में निरंतर अकाल पड़ते रहे और इसका कारण दोस्तों खाद्यान्न उत्पादन का सरकार द्वारा उचित वितरण न करना तथा कुप्रशासन था।
इसके अलावा दोस्तों 1875 से 1900 के बीच भारत में लगातार अकाल पड़े और संख्या भारतीयों की भुखमरी से मौत हो गई। अधिकतर संख्या, अधिकतर भारतीयों की बहुत सारी संख्या में क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है इसी भुखमरी के कारण। और आज़ादी के पहले और अंतिम भीषण अकाल बंगाल में उन्नीस सौ तिरालीस में पड़ा, जिसमें लाखों लोगों की मौतें हो जाती हैं। और ब्रिटिश सरकार ने अकाल से लोगों को बचाने के लिए विभिन्न अकाल आयोग की स्थापना की, जो कि निम्नलिखित है, जिनमें से पहला आयोग हमारा बनता है स्मिथ अकाल आयोग, जो कि 1860 में इसकी स्थापना की गई थी। फिर दूसरा आयोग बनता है कैंपबेल अकाल आयोग, जिसकी स्थापना 1866 में की गई थी। वहीं स्ट्रेची अकाल आयोग बनता है, जिसकी स्थापना 1880 में की गई थी। और दोस्तों जेम्स लॉयन अकाल आयोग जो था, इसकी स्थापना कब हुई थी, तो 1896 में की गई थी। और इसके अलावा दोस्तों मैकडॉनेल अकाल पड़ता है, जिसकी स्थापना 1900 में की गई थी। अब बात करें आधुनिक आयोग की, आधुनिक उद्योग की, तो दोस्तों ब्रिटिश सरकार के कुछ समय ब्रिटिश सरकार के समय कुछ आधुनिक उद्योगों की स्थापना हुई, किंतु अंग्रेजों ने सदैव ध्यान रखा कि यह भारतीय परिस्थितियों के आधार पर ना हो और उनका नियंत्रण बना रहे। लेकिन प्रथम विश्व युद्ध के बाद नए भारतीय पूंजीपति वर्ग ने भी उद्योगों की स्थापना में हिस्सा लिया और भारत में पहला सूती वस्त्र कारखाना अठारह सौ तिरपन ईस्वी में मुंबई में कालसाजी नाना भाई के द्वारा लगाया गया। और इसके अलावा दोस्तों रिसला बंगाल में पहला जूट कारखाना की स्थापना की गई, जो कि 1955 में हुई थी। ये इंपॉर्टेंट है, याद रखना। और इसके अलावा दोस्तों भारतीय बैंकिंग व्यवस्था में भी भारतीय पूंजी लगाई जाने लगी और स्वदेशी पूंजी से संचालित पहला बैंक अवध कमर्शियल बैंक था, जो वर्ष उन्नीस सौ अट्ठावन में अट्ठावन, वर्ष उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी तक चलता रहा। लेकिन स्वदेशी और भारतीय पूंजी का स्वदेशी बैंक जो अभी भी कार्यरत है, वो अब पंजाब नेशनल बैंक के रूप में स्थापित हुआ है, जिसके संस्थापक में, संस्थापकों में लाला लाजपत राय व दयाल सिंह मजीठिया जैसे राष्ट्रवादी शामिल थे। तो ये था दोस्तों कुल आपके अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। तो उम्मीद करता हूँ सेशन पसंद आया होगा। सेशन का पीडीएफ चाहिए होगा तो नीचे दिए गए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना, और अगर कोई सवाल कोई क्वेरी हो तो व्हाट्सएप नंबरों पर कैपिटल लेटर में जे ओ I N लिख करके अपने क्वेश्चन को पूछ सकते हैं, हम आपको इंस्टेंटली आंसर देंगे। साथ ही साथ आप हमारे INSTAGRAM पेज को भी फॉलो करिए और फेसबुक पेज को भी फॉलो करिए। और वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में हमें जरूर लिख करके बताइएगा, और साथ ही साथ सभी दोस्तों तक शेयर भी जरूर करिएगा। तो चलिए मिलते हैं रात के सेशन में, रात के 8 बजे ठीक आप लोगों से मुलाकात होगी। तब तक अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद दोस्तों।